प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी राश्पती जो बाइडन के निमंतरन पर 21 से 24 जून तक अमेरिकी यात्रा पर हैं अमेरिकी राश्पती जो बाइडन से मुलाकात के दुरान पीम मोदी ने उन्हें 10 तरह के उपहार दिये अब आप सोच रहे होंगे कि किसी के मिलने पर उपहार देना ये तो एक आम बात है हर कोई ऐसे मौकों पर उपहार देता ही है जो कि हमारी संस्कृती का टूठ हिस्सा रहा है लेकिन बात यहां खास यह है कि प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने कितनी सूझ भूज के साथ भारती संस्कृती से जुड़े जो बाइडन को जो उपहार दिये हैं वो कई माईनों में खास हैं यह विशेश उपहार भारतीय परंपरा को दर्शाते हैं इन्हें खास अफसर पर दिया जाता है यह जुर्वेद में भी इनका उलेह किया गया है दस विशेश तरहा के उपहार को सहसत्र पूर्ण चंद्रो दैम उत्सव का हिस्सा माना जाता है तो चलिए आपको बताते हैं पी एम मोदी ने राशपती बाइडन को क्या-क्या उपहार दिये और इन उपहारों का महत्व क्या है दरसल राशपती बाइडन अपने जीवन के असी वर्ष पूरे कर चुके हैं पिये मोदी द्वारा दिये गए उभार का जुडाव उनकी उम्र से है। यह जुर्वेट में कहा गया है कि जब कोई वेक्ती 80 वर्ष और 8 माह की उम्र पूरी कर लेता है तो वो दुरिष्ट सहसत्र चंद्र कहलाता है। यानि ऐसा वेक्ती जिसने हजार पूर्ण चंद्रमा देखे हों। भूमी तिल्दान यानि दिल के बीच। पीएम मोदी ने बाइडन को एक खास तरह का चंदन बॉक्स उपहार में दिया है। इसे राजस्तान के जेपूर के एक मास्टर शिल्पकार में तयार किया है। इसमें इस्तमाल हुई चंदन की लकडी करनाटक के मैसूर से लाई गई थी। जो चंदन का बॉक्स बाइडन को दिया गया है उसमें गणेश ची की मूर्ती है। भगवान गणेश को विग्न विनाशक कहते हैं और सभी देवताओं में सबसे पहले इनहीं की पूजा होती है। बॉक्स में रखी चंदन की गणेश ची की मूर्ती को कॉलकटा के कलाकारों ने तयार किया है। भारतिये परमपराओं के अनुसार घरों में दिया रखने की परमपरा है। जहां इसे रखा जाता है उसे पवित्र स्थान माना जाता है। पियम मोदी ने बाइडन को चांदी का दिया उपहार में दिया। इसे कॉलकटा की पांश्वी पीड़ी की कारीगरों ने तयार किया है। जो बाइडन को दिये गए उपहारों में एक हस्त निर्मित चांदी का नारियल भी दिया गया है। जिसे गाय के स्थान पर देने की परमपरा रही है। इसे पश्चिम बंगाल के कारीगरों ने तयार किया है। इसके अलावा फूमी के दान के तौर पर मैसूर के चंदन का टुकडा दिया है। तिल दान के लिए तमिलनाडू से मंगाए गए सफेद तिल के बीच भेंट किये गए हैं। उपहार में राजस्थान के कारीगरों द्वारा तयार किया गया, 24 कैरेट शुद सोने का सिक्का दिया गया है जिसे हिरन्यदान कहते हैं। इसके साथ ही पंजाब का घी पेश किया गया, जिसे आग्यादान के नाम से जानते हैं। इसके साथ ही द्रिष्ट से सत्र चंदर के तहट महाराश्ट का गुड गुजरात का नमक भी दिया गया।